नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास Kalta और आपका मेरे YouTube channel Technical Kalta में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक single barrel shotgun का वीडियो लेकर पेश हुआ हूं। तो दोस्तों, जैसा आप मेरे हाथ में ये गन देख रहे हैं, ये Prem Sagar and sons Mandi HP India 2002 का ये मॉडल है और ये प्रेम सागर की गन है और single barrel shotgun है। तो इसका एक छोटा सा वीडियो लेकर मैं आज आपके सामने पेश हुआ हूँ। तो दोस्तों चलो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो है मैं थोड़ा सा आपको गन दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये प्रेम सागर की single barrel shotgun है और ये गन जो है हिमाचल प्रदेश मंडी ज़िले में इसका जो है कारखाना है, वहाँ पर ये बनती है। ये देखिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम इसकी बैरल की बात करते हैं। जो इसकी बैरल की लंबाई रहती है, जो इसकी लंबाई है वो बत्तीस इंच है। ये देखिए, बहुत ही लाइट वेट है इस गन का। बैरल की इसकी लंबाई बत्तीस इंच है। और उसके बाद मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, अगर आपको कैमरे में नज़र आ रहा होगा, प्रेम सागर यहाँ लॉन्ग रेंज लिखा है, Prem Sagar and sons Mandi HP India 2002 का ये मॉडल है। तो दोस्तों इस गन का जो है वेट भी काफ़ी लाइट है, जैसा आप देख ही पा रहे होंगे। बहुत ही बढ़िया गनें अब जो है हमारे भारत में भी बनती हैं। दोस्तों इसकी मैं बैरल की अगर बात करूं तो इसकी बैरल की जो मोटाई है, थिकनेस है, वो विस्को के मुकाबले थोड़ी सी कम है, क्योंकि जो ये बैरल है इसकी ये थोड़ी सी पतली है, यहाँ से आपको नज़र आ रही होगी। विस्को की जो ये बैरल रहती है वो थोड़ी सी मोटी रहती है, थोड़ी मजबूत रहती है और उसका वेट भी थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। इसकी बैरल थोड़ी सी पतली है और इसकी वजह से इसका जो है गन का वेट भी काफ़ी कम हो जाता है। तो दोस्तों ये देखिए, तो इसका जो खोलने का जो प्रोसीजर है वही है जी। ये आप यहाँ पर जो ओपनर है, ओपनर को आपको जो है इस तरह से प्रेस करना होता है। इस तरह से देखिए ये गन जो है हमारी ओपन हो जाती है। तो ये इसका इजेक्टर रहता है। सिंगल बैरल जितनी भी हमारी गनें हैं उसमें इजेक्टर सभी में रहता है। जैसे भी आप बैरल को ओपन करते हैं, कार्ट्रेज भरा हो या आपका कार्ट्रेज खाली हो, वो कार्ट्रेज को इजेक्ट कर देती है, कार्ट्रेज को बाहर फेंक देती है। तो इसी तरह से आप गन को बंद कर सकते हैं। ये देखिए, और इसी तरह से जो है गन को आप ओपन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ इसका फायर पिन। फायर पिन आप कैसे चेक कर सकते हैं? सबसे पहले आपको ट्रिगर जो है इसको दबाना होगा और इसको आगे को करना होगा, तो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा इसका फायर पिन। ये देखिए। तो दोस्तों अब मैं इसको जो है आपके सामने थोड़ा डिसअसेंबल करके दिखाऊंगा। तो सभी गनों का जो है एक ही प्रोसीजर रहता है। यहाँ पर जो ये लॉक रहता है इसको आपको जो है बाहर को खींचना होता है। काफ़ी ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड मुझे लग रहा है, वाह काफ़ी ज़्यादा ही हार्ड है। थोड़ा सा कोशिश करता हूँ इसको। ये देखिए, ये दोस्तों ये टाइट इसीलिए है क्योंकि इसमें थोड़ी ऑयलिंग भी बहुत कम हुई है, तो इसीलिए थोड़ा सा ये ताकत मांग रहा है। और इसी तरह से ओपनर को पुश करके आप बैरल को इस तरह से बाहर कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारी जो है बैरल है और ये हमारा जो है बट स्टॉक है। ये देखिए, थोड़ा सा इसमें मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर आपको फायर पिन चेक करना है तो आपको पहले ट्रिगर को पुश करना होगा, दबा दबाने के बाद जो है आप इसको जो है आगे को करना होगा। देखिए इस तरह से, तो आपको यहाँ पर जो है फायर पिन नज़र आ रहा होगा। ये देखिए दोस्तों, तो इसको असेंबल भी आप इसी तरह से कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से, और उसके बाद जो है इस लॉक को आप इसी तरह से यहाँ पर रखिए और एक झटका मारिए और आपकी जो है गम गन जो है असेंबल हो जाती है। देखिए इस तरह से। तो अब दोस्तों मैं थोड़ा सा आपको इसके बैरल के अंदर का भी एक वीडियो दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसकी मैं आपको अंदर से बैरल को दिखा रहा हूँ। बहुत ही अच्छी अभी तक इसमें चमक है, इसका जो अंदर की चमक है ये काफ़ी अच्छी है। यहाँ इससे जाहिर होता है कि गन की अच्छे से सफाई हो रही है।
ये देखिए, बिल्कुल भी इसके अंदर कुछ भी थोड़ी सी, थोड़ा सा भी हमें दाग नज़र नहीं आ रहा है। तो बड़ी अच्छे से इसकी जो है सफ़ाई हुई है। और दोस्तों, अगर हम इसके चौक की बात करें, चौके भी इसकी काफ़ी बढ़िया है, जैसा आप देख ही पा रहे होंगे। बहुत ही फ़र्स्ट क्लास गन है। दोस्तों prem sagar और विस्को जो दोनों कंपनियाँ हैं, ये मंडी में है, हिमाचल प्रदेश में। और काफ़ी अच्छी गनें वहाँ पर देखिए आप, वहाँ पर बनती हैं और पूरे हमारे जो है हिंदुस्तान में वहाँ से गनों को भेज दिया जाता है। और आप कहीं भी ये गने लेना चाहते हो तो आपको हर जगह भारत के अंदर ये अवेलेबल हो जाएगी। इसमें जो है बेल्ट भी लगी है, जैसा आप यहाँ देख पा रहे होंगे। तो इससे क्या होता है कि आपको कैरी करने में अगर आप हाथ में गन को उठाते थक गए हैं तो आप इसको इसकी मदद से, बेल्ट की मदद से जो है अपने कंधे में भी रख सकते हैं। तो दोस्तों, ये मैंने आज एक छोटा सा वीडियो आपको prem sagar की single barrel shotgun का दिखाया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।